Hello my dear students, I welcome you all to my YouTube channel M Ahmad Study Circle. This is the part 2 of the chapter Thank You Jeeves from New Aster Advanced Class 8. इससे पहले मैंने इस चैप्टर के पार्ट वन वाले वीडियो को अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आपने पार्ट वन वाले वीडियो को नहीं देखा है तो पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए, फिर उसके बाद आप इस वीडियो को देखिएगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके, क्योंकि पार्ट टू को हम लोग वहीं से शुरू करने जा रहे हैं जहां पर पार्ट वन में हमने छोड़ा था। तो इससे पहले कि हम लोग आगे की कहानी को पढ़ें और इसके line by line, word to word Hindi meanings को समझने की कोशिश करें, मैं चाहूँगा कि हम सब मिलकर के पार्ट वन के एंड में हमने क्या डिस्कस किया था उसको एक बार देख लेते हैं, ताकि दोनों पार्ट्स को हम लोग एक दूसरे के साथ अच्छे से इंटरकनेक्ट कर सकें, जोड़ सकें। ओके, तो पार्ट वन के एंड में हमने डिस्कस किया था कि सर रॉड्रिक ग्लॉसप जो है वो नैरेटर बर्टम वूस्टर से कहते हैं, you are a public menace, तुम लोगों के लिए एक खतरा हो, तुम पब्लिक के लिए खतरा हो। For weeks it appears you have been making life a hell for all your neighbours with some hideous musical instrument. और कई हफ्तों से ऐसा लग रहा है कि तुमने अपने पड़ोसियों की ज़िंदगी जो है वो नर्क बना रखी है, इस गंदे से, इस भद्दे से, बेकार से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जिसे तुम बैंजोले कहते हो, इसे बजा बजा कर, इसे प्ले करके तुमने सभी नेबर्स की ज़िंदगी नर्क बना दी है। I see you have it with you now, और यहाँ तक कि ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट मैं देख पा रहा हूँ कि अभी भी तुम्हारे पास में है। How dare you play that thing in a respectable block of flats, और तुम्हारी इतनी मजाल कि तुम इस गंदे से, भद्दे से और बेकार से आवाज़ करने वाले म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को एक रिस्पेक्टेबल सोसाइटी, एक रिस्पेक्टेबल अपार्टमेंट में, तुम एक रिस्पेक्टेबल कम्युनिटी में कैसे प्ले कर सकते हो। तो यहाँ तक हमने पार्ट वन में डिस्कस कर लिया था, और ये रहे वो सारे वर्ड मीनिंग्स जो कि ऊपर के पैराग्राफ्स में हमें देखने को मिले थे, आप इन्हें देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ से हमारी कहानी जो है वो आगे बढ़ती है। फिर आगे अ, सर रॉड्रिक ग्लॉसप कहते हैं इन्फर्नल डिन। अभी इन्फर्नल डिन क्या होता है? तो हम लोग अगर कोई ऐसी आवाज़ हो जो कि बहुत ही ज़्यादा एनोइंग हो और बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग हो या अनप्लीजेंट हो, आपके कानों में चुभने लग जाए, तो इस तरह के किसी भी नॉइज़ को हम लोग इन्फर्नल डिन कह सकते हैं। एक गंदी सी, भद्दी सी, कानों को चुभने वाली आवाज़। तो उस बैंजोले से जो भी म्यूज़िक प्रोड्यूस होता था, जो भी साउंड निकलता था, उसको सर रॉड्रिक ग्लॉसप जो है वो इन्फर्नल डिन कह के रेफर करते हैं।
तभी हमारा नैरेटर कहता है I remained cool and dignified, यहाँ तक कि जब उन्होंने मेरे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से निकलने वाले साउंड को उन्होंने इतना गंदा और भद्दा कहा, इतना बुरा रिमार्क दिया, तो भी मैं काफ़ी कूल और डिग्निफाइड रहा, मैं बिल्कुल शांत रहा, मैंने अपने, अ, गुस्से को नहीं खोया, मैंने आपा नहीं खोया। फिर हमारा नैरेटर जो है वो बड़े ही प्यार से सर रॉड्रिक ग्लॉसप से पूछता है, did you say infernal din? क्या आपने मेरे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से निकलने वाले आवाज़ को इन्फर्नल डिन कहा? सर रॉड्रिक ग्लॉसप कहते हैं I did, हाँ मैंने ऐसा कहा। ओके, अब हमारा नैरेटर कहता है oh well let me tell you that the man that hath no music in himself. अब इतना कह के जो हमारा नैरेटर है वो बातें कहना भूल जाता है। तो हमारा नैरेटर कहता है अच्छा तो चलो मैं आपको बता देता हूँ कि वो इंसान जिसके अंदर या जिसके पास म्यूजिक का कोई, अ, टेस्ट नहीं होता, या एक ऐसा इंसान जिसको म्यूजिक से कोई लगाव नहीं होता, और इतना कह के हमारा नैरेटर चीज़ें भूल जाता है। वो आगे क्या कहने वाला है, क्या कहने वाला होता है, उसके दिमाग से वो चीज़ें निकल जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर एक गैप आपको देखने को मिलेगा। I stepped to the door. अब हमारा नैरेटर आगे दरवाजे पर जाता है और आवाज़ लगाता है, Jeeves I call down the passage. वो पैसेज में jeeves jeeves कह के आवाज़ लगाता है, वो jeeves को बुलाता है। और फिर वो जब jeeves आ जाता है तो उससे वो पूछता है what was it Shakespeare, what was his, uh, what was it Shakespeare said the man who hadn't music in himself was fit for. तो हमारा नैरेटर बर्टम wooster अपने बटलर, अपने सर्वेंट jeeves से पूछता है कि अरे अच्छा jeeves, जरा मुझे बताना तो कि विलियम शेक्सपियर ने उस इंसान को क्या बोला था कि एक ऐसा इंसान जिसके अंदर म्यूजिक का कोई टेस्ट ना हो या जिसे म्यूजिक से कोई लगाव ना हो, उसको विलियम शेक्सपियर ने क्या कहा था, या वो इंसान किस चीज़ के लिए, किस टाइटल के लिए बिल्कुल फिट है। तो उसका बटलर jeeves जो है वो कहता है treasons, stratagems and spoils sir. Jeeves कहता है कि सर विलियम शेक्सपियर ने ऐसे लोगों को ट्रीजन्स कहा था। ट्रीजन्स हम लोग एक देश के गद्दार को कहते हैं, एक एंटी नेशनल को कहते हैं जिसने अपने देश के साथ धोखा किया हो। स्ट्रैटेजेम्स हम लोग काफ़ी चतुर और चालाक लोगों को कहते हैं जो कि किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए कई सारे पैंतरे आजमाते हैं। और स्पॉइल्स हम लोग बिगड़े हुए लोगों को कहते हैं। अब यहाँ पे हमारा नैरेटर जो है वो अपने बटलर से मदद लेकर अपने सेंटेंस को पूरा करता है और वो कहता है thank you jeeves. अब देखिए यहीं से इस चैप्टर का टाइटल आता है thank you Jeeves. Is fit for treasons, stratagems and spoils, I said returning. अब हमारा नैरेटर वापस जा करके जहां से उसने सेंटेंस ब्रेक किया था, छोड़ा था, वो सेंटेंस पूरा करता है और वो, अ, सर रॉड्रिक ग्लॉसप से कहता है कि वो इंसान जिसके पास म्यूजिक का कोई टेस्ट नहीं होता या जिसे म्यूजिक की समझ नहीं होती, म्यूजिक से लगाव नहीं होता, उसे हम ट्रीजन्स कहते हैं, स्ट्रैटेजेम्स कहते हैं या बिगड़ा हुआ कहते हैं।
Are you aware that the occupant of the flat below, Mrs. Tinkler Molke, is one of my patients, a woman in a highly nervous condition? अब सर रॉड्रिक ग्लॉसप जो है वो बताते हैं हमारे नैरेटर बर्टम वूस्टर को, और वो कहते हैं कि क्या तुम्हें पता है कि इस फ्लैट में रहने वाली मिसेस टिंकलर मॉल्के जो है, जो कि फ्लैट में नीचे रहती हैं, वो मेरे पेशेंट्स में से एक हैं और वो एक ऐसी महिला है जो कि दिमागी तौर से बीमार है, वो मेंटली सिक है और बहुत ही ज़्यादा नर्वस ब्रेकडाउन उनका हुआ है, वो बहुत ही बुरी हाल में है। I have had to give her a sedative, और मुझे उसे एक सेडेटिव देना है। बच्चों, सेडेटिव एक तरह का ड्रग या मेडिसिन होता है जो कि, अ, पेशेंट्स को दिया जाता है, खास करके मेंटल इलनेस जिनको होता है, जो मेंटली सिक होते हैं, उन्हें ये सेडेटिव दिया जाता है ताकि उन्हें पागलपन का दौरा ना पड़े और वो शांत हो जाएं, काम कंपोज हो जाए या उन्हें नींद आ जाए। तो इस तरह का ये ड्रग होता है। तो सर रॉड्रिक ग्लॉसप कहते हैं कि मुझे उन्हें सेडेटिव देना है, किन्हें? मिसेस टिंकलर मॉल्के को। आई रेज्ड अ हैंड, तभी हमारा नैरेटर जो है वो बीच में उन्हें इंटरप्ट करता है या अपना हाथ उठाता है ताकि वो एक क्वेश्चन पूछ सके। और हमारा नैरेटर कहता है, spare me the gossip from the loony bin, I said distantly. हमारा नैरेटर थोड़ा सा दूर ही खड़ा है और वहां से कह रहा है, दूर खड़े होकर, मुझे इस पागल खाने के डॉक्टर से बिल्कुल भी बहस नहीं करनी है। अब देखो लूनी बिन का मतलब क्या होता है, तो लूनी बिन, देखो आपने सुना होगा डस्ट बिन, रिसाइकल बिन सुना होगा ना। तो बिन जो होता है वो एक तरह का डब्बा होता है, एक तरह का केस होता है। और यहाँ पर लूनी कहने का मतलब, अ, मेंटली सिक होता है या मेंटली इन होता है, या हम कह सकते हैं लूनी से लुनेटिक, पागल। तो लूनी बिन अगर मिला करके इस, अ, वर्ड को हम समझे तो लूनी बिन एक ऐसा घर हो सकता है या एक ऐसा हॉस्पिटल हो सक-, हो सकता है जहाँ पर मेंटली इल लोगों को रखा जाता है। हम कह सकते हैं पागल लोगों को रखने की एक जगह को हम लूनी बिन कह सकते हैं। और वहाँ का डॉक्टर थे सर रॉड्रिक ग्लॉसप। तो हमारा नैरेटर कहता है कि मुझे इस पागल खाने के डॉक्टर से अब कोई भी गॉसिप, कोई भी बहस नहीं करना है। और ये बात जब वो कहता है तो वो थोड़ा सा दूर खड़ा है, जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं। और फिर हमारा नैरेटर कहता है, might I inquire on my side if you are aware that Mrs Tinkler Molke owns a Pomeranian. हमारा नैरेटर कहता है कि क्या मैं अपने तरफ से आपसे पूछ सकता हूँ कि क्या आपको इस बात की जानकारी है कि जिस मिसेस टिंकलर मॉल्के के बारे में आप बात कर रहे हैं, उन, उन्हें, उन्होंने एक पोमेरेनियन कुत्ता पाल रखा है, उन्होंने एक डॉग पाल रखा है।
Don't drivel. अब हमारा, अब हमारे जो डॉक्टर हैं सर रॉड्रिक ग्लॉसिप, वो कहते हैं झूठ मत बोलो। देखो ड्राइवल का मतलब होता है कोई भी ऐसी कही हुई या लिखी हुई चीज़ जो कि पूरी तरह से नॉनसेंस हो, बकवास हो, झूठ हो। तो हमारे, हमारा नैरेटर जब कहता है कि क्या आपको पता है कि मिसेस टिंकलर मॉलके के पास एक पोमेरेनियन कुत्ता है, एक पोमेरेनियन ब्रीड का डॉग है, तो सर रॉड्रिक ग्लॉसिप कहते हैं कि देखो बकवास मत करो, झूठ मत बोलो। तभी हमारा नैरेटर कहता है I am not drivelling, देखो मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। This animal yaps all day and not infrequently far into the night. और ये जो जानवर है, ये जो पोमेरेनियन ब्रीड का ये जो कुत्ता है, वो सारा दिन भौंकता रहता है, वो सारा दिन चिल्लाता रहता है और कभी-कभी तो सारी रात तक चिल्लाता रहता है। So Mrs Tinkler Molke has had the nerve to complain of my banjole, has she? और मिसेस टिंकलर मॉलके, उनकी इतनी मजाल, उनकी इतनी हिम्मत कि वो अपने इस कुत्ते के इस भौंकने को सुन पा रही हैं, उसे बर्दाश्त कर पा रही हैं और उन्होंने मेरे बैंजोले को प्ले करने को लेकर आपको कंप्लेन किया। हाँ, let her first pluck out the pom which is in her own eye. मैं तो कहता हूँ कि मिसेस टिंकलर मॉलके को सबसे पहले उनका कुत्ता वहाँ से निकाल देना चाहिए जो कि उनके नज़रों के सामने है, जो कि उनके पास में है। I said becoming a bit scriptural. और इस बार जब हमारा नैरेटर ये बात कहता है तो एक स्वाभाविक तौर पर एक स्क्रिप्चरल, मतलब हम कह सकते हैं कि एक सौम्य अंदाज में कहता है, बाय द बुक कहता है, जैसे हम कह सकते हैं कि वो यहाँ पे स्क्रिप्चरल कहने का मतलब होता है something which has something to do with the Bible, जिसको बाइबल या होली स्क्रिप्चर से कुछ लेना देना हो तो हम कह सकते हैं वो एक सौम्य तरीके से पोलाइट वे में ये बात कहता है। और जब हमारा नैरेटर ये कहता है, उसके बाद सर रॉड्रिक ग्लॉसप जो है वो थोड़े से इम्पेशेंट हो जाते हैं, वो थोड़े से घबरा जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं। ही चेफ्ड विजिबली। चेफ्ड का मतलब हो जाता है इरिटेट हो जाना या इम्पेशेंट हो जाना, घबरा जाना। अब ये वो सारे के सारे वर्ड मीनिंग्स हैं जो कि ऊपर के पैराग्राफ्स में हमने यूज़ किए हैं, तो आप इन्हें देख सकते हैं, समझ सकते हैं। चलिए आगे हम देखते हैं कि आगे, अ, चीज़ें कैसे डेवलप होती हैं, कहानी कैसे आगे बढ़ता है। I am not here to talk about dogs. Sir Roderick Glossop कहते हैं कि देखो मैं यहाँ पर कुत्तों के बारे में तो बात करने बिल्कुल भी नहीं आया। I wish for your assurance that you will immediately cease annoying this unfortunate woman. Sir Roderick Glossop आगे कहते हैं देखो मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ कि मैं तुमसे प्रॉमिस ले सकूँ, मैं तुमसे ये वादा करवा लूँ कि तुम आगे से इस बेच-, इस बेचारी महिला को जो कि एकदम, अ, परेशान है, एकदम अनफॉर्चुनेट है, तुम इसे बिल्कुल भी एनॉय नहीं करोगे और तुम तुरंत उसे परेशान करना बंद करोगे।
I shook the head, हमारा नैरेटर कहता है मैंने अपना सिर हिला दिया। अब ये सिर हिलाना भी दो तरीके से होता है। अगर कोई कहता है कि आई शुक माई हेड, इसका मतलब होगा कि उसने अपना सिर ना कहते हुए हुई, ना कहते हुए हिलाया। अगर कोई कहता है कि I nod my, I nodded my head, तो नॉड का मतलब होता है हाँ कहते हुए सिर हिलाना। लेकिन यहाँ पर हमारा नैरेटर कहता है कि आई शुक द हेड, मैंने ना कहते हुए अपना सिर हिला लिया कि मैं उस महिला को परेशान नहीं करूँगा, ऐसा मैं नहीं, ऐसा मैं वादा नहीं करने जा रहा। I am sorry, she is a cold audience. हमारा नैरेटर आगे कहता है कि मुझे माफ़ कीजिए, ये महिला जो है वो मेरे लिए एक कोल्ड ऑडियंस है। Cold audience in the sense कि वो मेरे म्यूजिक को पसंद नहीं करती है। But my art must come first. लेकिन मुझे तो लगता है कि दुनिया जाए भाड़ में, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा आर्ट जो है वो सबसे पहले आना चाहिए। मेरे बैंजोले का जो म्यूज़िक है वो इस महिला को पसंद आता है या नहीं आता, या उसके कानों में चुभता है, मुझे इस बात से कोई मतलब नहीं है। मेरे लिए मेरी कला जो है वो पहले आएगी तो आएगी, इसमें कोई कंपैरिजन, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता। That is your final word is it? Sir Roderick Glossop पूछते हैं कि क्या ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? इट इज. हमारा नैरेटर बर्टम वूस्टर कहता है कि हाँ, यही मेरा आखिरी फैसला है। Very good, you will hear more of this. तभी सर रॉड्रिक ग्लॉसप जो है वो एक तरह से हमारे नैरेटर को धमका रहे हैं और उसे धमकाते हुए कह रहे हैं कि अच्छा, बहुत अच्छा, तुम इसके बारे में और आगे भी सुनोगे। तो हम कह सकते हैं कि शायद सर रॉड्रिक ग्लॉसप जो है वो इस बात की धमकी दे रहे हो कि वो उसके ऊपर कोई केस फाइल कर देंगे और फिर वो उसे कोर्ट में घसीट ले जाएंगे और फिर वहाँ पर हियरिंग होगी। मतलब इस तरह से हम समझ सकते हैं, इसका अर्थ निकाल सकते हैं। तो हमारा नैरेटर भी किसी से कम नहीं है। वो कहता है कि and Mrs Tinkler Molke will hear more of this, I replied brandishing the banjole. तो हमारा नैरेटर क्या करता है, अपने बैंजोले को हवा में लहराते हुए कहता है कि और हाँ, मिसेस टिंकलर मॉलके जो है वो इसके बारे में भी सुनेंगी, वो मतलब मेरे और बैंजोले बजाने को सुनेंगी। मैं बैंजोले लगातार बजाऊंगा और उन्हें ये सुनना पड़ेगा, मेरे इस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से निकलने वाली जो अजीब सी आवाज़ है जो उनके अकॉर्डिंग है, उन्हें और झेलना पड़ेगा। I touch the buzzer, Jeeves I said, so Sir Roderick Glossop out. और फिर हमारा नैरेटर कहता है कि मैंने बजर बजाया और फिर मैंने jeeves को बुलाया और मैंने कहा कि jeeves, सर रॉड्रिक ग्लॉसप को बाहर का रास्ता दिखाओ। और इस तरह से सर रॉड्रिक ग्लॉसप घर से बाहर निकल जाते हैं और यहीं पे ये एक छोटा सा प्यारा सा हमारा जो स्टोरी है वहीं पर ख़त्म हो जाता है। इस स्टोरी के राइटर थे सर पेलहैम Granville Wodehouse. तो इस स्टोरी का एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।